बसंत पंचमी का तेवहार रितुराज बसंत के आगमन के तौर पर मनाया जाता है। इस बार बसंत पंचमी 14 फरवरी 2024 को मनाई जाएगी। बसंत पंचमी के दिन मा सरस्वती की पूजा करने का विशेश विधान होता है। इस दिन विद्या की देवी मा सरस्वती की पूजा अर्षना करने और कुछ विशेश उपाई करने से व्यक्ति की सभी मनुकाम नायब पूर्ण होती है ऐसी मान्यता है। अगर आप भी अपने जीवन को सफल बनाना चाहते हैं तो बसंत पंचमी के दिन इस विधी से मा सरस्वती की पूजा जरूर करें। तो चलिए जानती हैं क्या है वो विधी। बसंत पंचमी के दिन सूर्य उदे से पहले उठ कर स्नान करें और साफ सुत्रे कपड़े पहने। इसके बाद घर के इशान कोन में एक चौकी पर पीला कपड़ा बिचाएं और उस पर मा सरस्वती की मूर्ती को स्थापित करें। मूर्ती के पास एक कलश में जल भर कर उसमें पान, सुपारी और दक्षिना रखें। फिर पहले गणेश जी की वंदना करें और इसके बाद मा सरस्वती का आवाहन कर उनसे अपने उज्वल भविश्य की कामना करें। पूजा के दौरान मा सरस्वती को पीले रंका पुष्प, पीले रंकी चुनरी या साडी, पीले रंका गुलाल, अक्षत, हल्दी, आदी ये सब पूजन सामगरिया मा सरस्वती को अर्पित करें। इसके बाद आप देवी सरस्वती की आर्ती करें और उनकी चालिसा का भी पाठ करें। बेर और बूंदी के लड्डू का मा सरस्वती को आप भोग लगाएं। और भोग लगाने के बाद इसी प्रसाद के रूप में परिवार के सदस्यों में बाटे और खुद भी ग्रहन करे इस विधी से देवी सरस्वती की पूजा करनी से आप पर सदा उनकी कृपा बरसेगी और परीक्षा में विध्यारतियों को भी अच्छा परिणाम मिलेगा